जय हिंद साथियों, तो ये SSC GD constable 2024 की वैकेंसी है जो कि पहले कैलेंडर आ गया था। अभी एक लेटेस्ट में कैलेंडर आया है जिसमें SSC GD constable 2025 की वैकेंसी का शेड्यूल दिया है कि 27 अगस्त 2024 से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। अब देखिए, बहुत सारे लोगों का ये डाउट होगा कि क्या ये 24 नवंबर वाले फॉर्म 27 अगस्त को आएंगे या फिर दो वैकेंसी आएगी। तो फ्रेंड्स, दो वैकेंसी आएगी। ये फॉर्म तो अभी 15 दिन बाद स्टार्ट हो ही जाएंगे, उसके बाद अगस्त 2024 तक वो वैकेंसी कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद का ये इन्होंने दिया है, अभी अगस्त 2024 में बहुत दिन है तो वो अलग से वैकेंसी आएगी। ये वैकेंसी तो आएगी ही, अभी 15 दिन के बाद इसके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। इसका तो एग्जाम शेड्यूल भी जारी हो चुका है, इसके 24 नवंबर से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, 20 फरवरी से इसके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगी। तो ये वैकेंसी तो आएगी ही, ये वैकेंसी कंप्लीट होने के बाद वो वैकेंसी आएगी, क्योंकि एसएससी 2025 तक का कैलेंडर दे दिया है तो इसलिए इन्होंने ये वैकेंसी का डेट दे दिया है। अब यहाँ पर बहुत सारे लोगों का ये डाउट होगा कि एक साल के अंतराल पर अर्थात अगस्त 2023 से लेकर अगस्त 2024 तक दो वैकेंसी इन्होंने शेड्यूल कर दिया, तो क्या पोस्ट कम होकर आएंगी, कितनी पोस्ट पर वैकेंसी आएंगी, इस बार कितनी आ सकती है, उसके बारे में बात करेंगे। और क्या एज में रिलैक्सेशन मिल सकता है, क्योंकि ये लगातार वैकेंसी दे रहे हैं, इलेक्शन है इसलिए शायद ये लगातार वैकेंसी दे रहे हैं, क्योंकि इससे पहले SSC GD की वैकेंसी लगातार नहीं आती थी। 18 में आई थी, उसके बाद 21 में आई थी, 3 साल बाद, फिर उसके बाद ये लगातार वैकेंसी आ रही है। तो इलेक्शन का ये हो सकता है मुद्दा। तो अगर देखिए इसमें इलेक्शन का मामला होगा फिर तो हो सकता है कि ये एज में छूट दे दे लोगों को खुश करने के लिए। पिछली बार एज में छूट दिया था, इस बार उम्मीद तो कम है कि एज में छूट देंगे, किंतु इलेक्शन है, हो सकता है कि 1 से 2 साल का छूट मिल जाए। वो आपको नोटिफिकेशन आने के बाद पता चलेगा। अभी एसएससी की तरफ से कोई ऐसा प्रपोजल नहीं है कि आपको एज में छूट दी जाएगी। अब देखिए ये वैकेंसी लगातार क्यों आ रही है, बहुत सारे लोगों का ये डाउट होगा कि क्या पोस्ट कम होकर आएंगी या फिर उतनी ही पोस्ट आएंगी, 50,000 प्लस क्या दोनों में आएंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, लगातार भर्ती आने का एक इलेक्शन का मुद्दा हो सकता है, किंतु लगातार वैकेंसी इसमें क्यों आ रही है, क्योंकि जितने लोगों का सिलेक्शन होता है वो सभी ज्वाइन नहीं करते, बहुत सारे लोग छोड़ देते हैं। जैसे बीएसएफ और सीआरपीएफ के बारे में बात करें, अभी एक आपने डेटा भी देखा होगा जो कि ऑफिशियल जारी हुआ था, उसमें तो 1.5 लाख से ज़्यादा लोगों ने सीआरपीएफ और जो भी सीएपीएफ का फोर्स था उतने लोगों ने छोड़ दिया था। तो सीआरपीएफ बीएसएफ में जो सेलेक्ट होते हैं वो 80% ही ज्वाइन करते हैं, क्योंकि देखिए अभी इतना कॉम्पिटिशन बढ़ गया है, जो वहाँ तक पहुँचता है वो अच्छा खासा पढ़ लेता है, अपनी तैयारी उस लेवल से कर लेता है कि वो थोड़ा सा एफर्ट करेगा तो वो पुलिस या फिर इससे अच्छी जॉब वो पा सकता है, इसलिए वो नहीं ज्वाइन करते। तो यहाँ पर जो लोग ज्वाइन नहीं करते उनके पोस्ट जो है वो रिक्त हो जाते हैं। अब देखिए ये वैकेंसी 2024 की जो आ रही है, इसमें 2022 वाले जो नहीं ज्वाइन किए होंगे उनके पोस्ट ऐड होके आएंगे। अब ये वैकेंसी जब कंप्लीट होगी, इसमें भी कुछ ज्वाइन नहीं करेंगे तो वो भी पोस्ट रिक्त हो जाएगी, तो वो पोस्ट इन्होंने इसमें शेड्यूल कर दिया। और देखिए एक्स्ट्रा भी पोस्ट खाली होते रहते हैं, जो लोग रिटायरमेंट होते हैं और जो लोग नहीं ज्वाइन करते तो वो सारे पोस्ट ऐड होकर ये वैकेंसी निकालते हैं। तो वैकेंसी कम नहीं आएगी क्योंकि जितने लोग का सिलेक्शन होता है सभी ज्वाइन नहीं करते और जितने पोस्ट रिक्त होकर आते हैं उसमें ये प्लस करके वो वैकेंसी देते हैं। अभी बात करें अभी कितने पोस्ट पर वैकेंसी आ सकती है, तो अभी आप ये मानिए कितना भी कम मैंने बता दिया है कि पैंतीस हज़ार प्लस वैकेंसी इस बार आने की उम्मीद है ये SSC GD 2024 में, क्योंकि इनके पास रिक्त पोस्ट है। अगर इनके पास रिक्त पोस्ट ना होता तो ये वैकेंसी ये अभी तक शेड्यूल ना करते। इनके पास वैकेंसी अच्छी खासी इंटीमेट कर दी है सरकार के द्वारा। और आप लोगों ने एक नोटिस भी देखा होगा कि एक लाख उनतीस हज़ार पदों पर गजट जारी हुआ है कि एसएससी इतने पदों पर वैकेंसी कराएगी केवल सीआरपीएफ में। तो जब इतने पोस्ट खाली हैं तो ये कम पोस्ट नहीं देंगे। मैंने यहाँ पर मिनिमम बता दिया कि मिनिमम पैंतीस हज़ार प्लस इस बार 2024 का कि 24 नवंबर से फॉर्म स्टार्ट होंगे, इसमें पैंतीस हज़ार प्लस वैकेंसी आने की उम्मीद है। अब इसमें कितनी आएगी वो इसमें आने के बाद पता चलेगा, बाद में आरटीआई के माध्यम से वो सब कुछ कन्फर्म करके बताएंगे कि कितना उसमें वैकेंसी आएगी। अभी इसमें वैकेंसी जो आने वाली है वो पैंतीस हज़ार प्लस आने की उम्मीद है। तो आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए। अब देखिए इस वैकेंसी के आने से बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि चलो इसमें नहीं होगा उसमें हो जाएगा, अभी हमारे पास टाइम है। तो देखिए टाइम का आप ना सोचिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि वो वैकेंसी टाइम पर आ जाए, टाइम पर उसे कंप्लीट कर लिया जाए। अभी इसमें आपके पास टाइम है, चार से पाँच महीने का टाइम आपके पास बचा हुआ है, तो आप फुल एडुकेट होकर इसमें तैयारी कीजिए और आप ये निश्चित कर लें कि हाँ इसी में हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि इसमें जब आप आएंगे तब तक कंपटीशन और भी बढ़ जाएगा, एग्जाम के लेवल और भी अच्छे आने लगेंगे। तो जितना आप देरी करेंगे उतना ही कंपटीशन का लेवल बढ़ता जाता है। तो आप लोग अपनी तैयारी अभी से कीजिए ताकि आप इस वैकेंसी में सिलेक्शन ले लें। चलिए बाकी आगे का जो अपडेट आएगा इन्फॉर्म कर देंगे। हमने बता दिया कि अभी एज का हमने एक आरटीआई भी दिखाया था कि एज रिलैक्सेशन का अभी एसएससी के पास कोई भी प्रपोजल नहीं है। सरकार अगर देना चाहे चुनाव के माध्यम से तो वो दे सकती है, बाकी अभी एसएससी का ऐसा कोई भी बोर्ड नहीं है कि वो एज में छूट देगी। और एज आपको पता होगा कि जनरल 18 से 23 साल काउंट होता है। वैकेंसी इस बार पैंतीस हज़ार प्लस आने की उम्मीद है। ये वैकेंसी आएगी ही, ये वैकेंसी अगस्त तक कंप्लीट होगी, उसके बाद 25 वाली वैकेंसी अगस्त में आ जाएगी। चलिए बाकी कोई डाउट है कमेंट कर दीजिएगा, आगे का जो अपडेट आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए जय हिंद।